वजन कम करने एवंग पेट की चर्वी को कम करने में मदद करती है अलसी जाने सहत से जुड़े इसके कई जवरदस्त फायदे नमस्कार दूस्तों वजन घटाने में अलसी बीज में मौजुद डाइटरी फायबर आपकी मदद कर सकता है फलेक्स सीट पर कीएगे एक अध्यन में पाया गया कि रोजना 30 ग्राम फायबर शरीर से अतिरित चर्वी को हटा सकता है सुध में यह भी पाया गया है कि हाय फायबर युग्त डाइट ना सिर्फ वजन बलकि टैब 2 डाइबटीज और हिरदे रोग के जोखिम को भी कम कर सकती है एक अन्य रिपोर्ट के अनुसार डाटरी फायबर का सेवन करने से मोटापा दूर किया जा सकता है रिपोर्ट बताते है कि फायबर और बाडी फेट के बीच विप्रित संबंध है यानि अधिक फायबर युग्त भोजन का सेवन आपके वजन को नियंतरित करने में मदद करेगा वजन घटाने के सभी कारगर तरिकों में अलसी एक परभावी उपाय है जो सरीर से अतिरिक चर्वी को निकालने में मदद कर सकती है अलसी के बेच उन सभी खादप्तार्थों से समरिध होते हैं जिनकी जरुरत वजन घटाने के लिए होती है जैसे फायबर, उमेगाथिरी, फैटी असीड और एंटी अक्सिडेंट इत्यादी आई जानती है अलसी में मौझूद औस दिय गून किस प्रकार वजन कम करने में युगदान कर सकते हैं ऐसे में अगर आप तेजी से वजन घटाना चाहते हैं तो रोजाना अलसी का सेवन सुरू कर दिजिए इससे आप 10 दिनों में लगभग 5 किलो तक वजन घटा सकते हैं दोस्तों अलसी में मौझूद एंटी अक्सिडेंट और फैटो केमिकल्स बर्थी उम्र के लक्षनों को भी कम करती है जिससे तोचा पर जुरिया नहीं होती है और कसाव बना रहता है इससे तोचा स्वस्त हुआ चमकदार बनती है अलसी में अलफा लाइनोिक एसिट पाया जाता है जो अर्थराटीस, अस्थमा, डाविटीच और कैंसर से लड़ने में मदद करता है खास्त और से कोलन के इंसर से लड़ने में या सहायक होता है सिमीत मातरा में अलसी का सेवन खूर में सरकरा के अस्तर को नियंतरित करता है इसे सरीर के आंतरिक भाग स्वस्त रहते हैं और बेहतर कार्ज करते हैं इसमें उपसित लाइगन नामक्ततु आंतों में सक्रिय होकर ऐसे तत्व का निर्मान करता है जो फिमेल हर्मोन्स के संतुलन को बनाए रखने में महत्पूर्ण भूमिकाने वाता है। अल्सी के तेल की माली से शरीर के अंग स्वस्थ होते हैं और बेहतर तरकी से कार्ज करते हैं इस तेल की मसाज से चेहरे की तुचा कामतिमय हो जाती है। सकाहरी लोगों के लिए अलसी ओमेगा 3 का बेहतर विकलब है क्योंकि अब तक मचली को ओमेगा 3 का अच्छा सुरोत माना जाता था जिसका सेवन नौन वेजेटेरियन लोग ही कर पाते हैं अलसी में ओमेगा 3 भरफूर मातरा में पाया जाता है जो रक्त परवाह को बेहतर कर खून की जमने या ठका बनने से रोकता है जो हार्ट अटेक का कारण बनता है यह रक्त में मौझूद को रिश्टरॉल को कम करने में भी साहयक होते हैं तो दोस्तों यह थे अलसी की फायदे जनकारिया आपको पसंद आए तो वीडियो को ज्यादा सेर करे वीडियो को लाइक करे साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ